Gyan-The Treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि आखिर राखी कलाई पर ही क्यों बांधी जाती है। हम आपको इसका आध्यात्मिक, मनोवैज्ञानिक और आयुर्वेदिक कारण बताएंगे। इस साल सात अगस्त को, मतलब दो हज़ार सत्रह में रक्षाबंधन है और पूरे साल में एक ही बार रक्षाबंधन आता है, तो धूम मची हुई रहेगी सात अगस्त को। हर साल की तरह इस साल भी भाई बहन रक्षाबंधन मनाएंगे। बहन भाई के कलाई पर राखी बांधेगी, तिलक लगाएगी और आरती उतारेगी। ये बात हर कोई जानता है कि राखी या कलावा कलाई पर ही बांधा जाता है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि आखिर कलाई पर ही राखी क्यों बांधी जाती है। सबसे पहले तो हम इसका आयुर्वेदिक कारण आपको बता देते हैं। Ayurveda के अनुसार शरीर की प्रमुख नसें कलाई से होकर गुजरती हैं, जो कलाई से ही नियंत्रित भी होती है। कलाई पर रक्षा सूत्र बांधने से त्रिदोष का नाश होता है। त्रिदोष मतलब वात, पित्त, कफ। इसके अलावा इससे लकवा, डायबिटीज, हृदय रोग, ब्लड प्रेशर जैसे रोगों से भी सुरक्षा होती है। फिर है मनोवैज्ञानिक कारण। रक्षा सूत्र बांधने से मनुष्य को किसी बात का भय नहीं सताता है, मानसिक शक्ति मिलती है, मनुष्य गलत रास्तों पर जाने से बचता है, मन में हमेशा शांति और पवित्रता बनी रहती है। और फिर है आध्यात्मिक कारण। कलाई पर रक्षा सूत्र बांधने से ब्रह्मा, विष्णु और महेश तथा लक्ष्मी, सरस्वती और दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। ब्रह्मा की कृपा से कीर्ति, विष्णु कृपा से सुरक्षा और महेश की कृपा से सभी दुर्गुणों का नाश होता है। लक्ष्मी की कृपा से धन दौलत, सरस्वती की कृपा से बुद्धि विवेक और दुर्गा की कृपा से शक्ति प्राप्त होती है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।